हम लोगों ने गति में पढ़ लिया है चैप्टर, अब हम पढ़ेंगे गति के कुछ पार्ट्स को अलग करेंगे। जैसे सबसे पहले आप अगर आप यहाँ देखते हैं तो विराम व्यवस्था एक शब्द आता है कि विराम किसको कहते हैं, विराम व्यवस्था किसको कहते हैं। तो चलिए अब इसको एक एक टॉपिक को पढ़ेंगे, पूरा चैप्टर आज इसमें कंप्लीट करेंगे। कोई भी वस्तु, जैसे सर एग्जांपल समझ लीजिए कि मान लीजिए कोई वस्तु पॉइंट ए पे अगर खड़ा है और उसी वक्त पर खड़ा रहेगा जब तक उस पर कोई बदलाव समय के अनुसार से नहीं होगा, तो उसे हम कहते हैं विराम अवस्था। जैसे फॉर एग्जांपल हम एक और भी टॉपिक से समझ सकते हैं कि मान लीजिए एक पॉइंट ए पर आप खड़े हैं और वक्त बीतता जा रहा है, आप में कोई बदलाव नहीं आ रहा है, आप समय के अनुसार से आप अपनी स्थिति को बदलाव नहीं कर रहे हैं, तो उस जगह पर आप कहेंगे कि हम विराम अवस्था पे हैं। लेकिन यही चीज़ अगर कोई वस्तु लगातार अपना बदल रहा है पोजीशन, मान लीजिए पोजीशन पर है कोई वस्तु है और इस बिंदु, देखिए रेफरेंस पॉइंट होना बेहद ज़रूरी है। एक चीज़ मैं यहाँ पर नोट आपको करा दूँ कि जिसको इंग्लिश में कहते हैं रेस्ट और motion, तो यानी इस विराम व्यवस्था और गतिज ऊर्जा, तो मैं इस पर क्लियर करा दूँ कि किसी चीज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए, यानी विराम व्यवस्था गतिज ऊर्जा को करने रिप्रेजेंट करने के लिए एक होना चाहिए ओरिजिन पॉइंट, यानी कि मूल बिंदु। अगर कोई वस्तु जो है लगातार बदलाव कर रहा है किसी बिंदु के सापेक्ष में, यानी इस उस बिंदु के रिप्रेजेंट में बदलाव कर रहा है, तो उस वस्तु को हम लोग कहेंगे गतिज ऊर्जा। इसको एक एग्जांपल से हम समझते हैं। मान लीजिए कि यह पॉइंट ए है, अब यह जो है समय के साथ यह स्थिति जो है बार बार जो है पोजीशन ए से आगे की ओर बढ़ रहा है, तो ये बढ़ता जा रहा है, अब अब कंटिन्यू जा रहा है, ठीक है। तो इसका जो हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो पॉइंट ए से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी मूल बिंदु के सापेक्ष में मान रहे हैं कि ये ऑब्जेक्ट जो है धीरे धीरे समय जैसे बीतता जा रहा है वह अपनी स्थिति में बदलाव ला रहा है, तो उसको हम लोग कहते हैं गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा के कई रूप है। पहला है आप घूर्णन गति के बारे में जानते हैं, रेखीय गति है और कंपन गति है। एक एक चीज जानेंगे यहाँ पर। पहले घूर्णन गति, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर किसी भी वृत्ताकार पथ पर घूम रहा है, यानी वृत्ताकार पथ अगर घूमता हुआ नजर आ रहा है कि एक सर्कल पे घूम रहा है, तो वैसे गति को घूर्णन गति कहते हैं। जैसे पंखा की गति, पंखा आप देखते हैं हमेशा जो घूमता है वो सर्कल ही पार्ट में घूमता है। उसी तरह से पिस्टन का है, बहुत से ऐसे एग्जाम्पल है। मोटर गाड़ी में भी इंजन का है, वो भी गोलाकार पथ पर मोटरसाइकिल के गाड़ी का इंजन घूमते रहता है, इसलिए उसको घूर्णन गति कहते हैं।
एक आता है फिर आपका रेखीय गति। रेखीय गति दैट मीन्स कोई भी ऑब्जेक्ट जो है एक सम, एक समतल सतह पर रेखीय अगर चेंज कर रहा है, जैसे आप गाड़ी मोटरसाइकिल जो भी चीज़ गाड़ी आप रोड पर लगातार जैसे चलाते जा रहे हैं, एक रेखा पर सीधा चला रहे हैं या टर्निंग कर भी रहे हैं, उससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि टर्निंग करने के बाद तो फिर तो इसका डायरेक्शन चेंज हो जा रहा है। तो हर हाल में ऐसे ऑब्जेक्ट के गति को हम लोग गति ऊर्जा कहते हैं, गति कहते हैं, और ये एक रेखीय गति है। दूसरा आता है कंपन गति। जैसे कि कंपन में जैसे घड़ी के अगर आप लोलक को देखते हैं, पहले ज़माने में घंटी होती लगा रहता था जो टन टन लेफ़्ट राइट करता था, यानी कि कोई वस्तु अगर इस तरह से left to right left to right ऐसे मूव करता रहे तो वैसे गति को कंपन गति कहते हैं, यानी दोलन पथ। ठीक है, अब यहाँ पर आप दो चीज़ों को देख रहे हैं, एक होता है आपका अदिश राशि, दूसरा है सदिश राशि। कोई भी भौतिक राशि, भौतिक इकाई, भौतिक जैसे हो गया आपका, हो गया किसी ऑब्जेक्ट का चाल, ठीक है, या आपका दूरी, विस्थापन, ये कोई भी चीज़ जो है वो भौतिक राशि है। अगर कोई भी भौतिक राशि में सिर्फ और सिर्फ दिशा हो और डायरेक्शन नहीं होगा तो वैसे राशि को अदिश राशि, राशि कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ चाल और दूरी। चाल जो है वो अदिश राशि है। क्यों है कि चाल कहता है का अगर डिफिनीशन अगर आप कहिएगा, किसी वस्तु द्वारा इकाई समय में तय गई दूरी या तय की गई दूरी या पथ को वो चाल के रूप में कहता है। दूरी क्या है? किसी वस्तु द्वारा, किसी वस्तु के द्वारा स्थान परिवर्तन की लंबवत लंबाई को हम लोग दूरी कहते हैं। इसमें यह नहीं बता रहा है, जैसे चाल अगर आप लिखते हैं ना, चाल बराबर क्या होता है यूनिट, मीटर पर सेकंड होता है। क्यों? क्योंकि चाल बराबर होता है डिस्टेंस बटे टाइम। अब जैसे सपोज एग्जांपल इसका डिस्टेंस में मीटर पर सेकंड तो हो चुका है। अब आप इसको ऐसे सोचें कि चाल में सिर्फ और सिर्फ ये पाँच मीटर पर सेकंड है, तो ये आप चाल बता दिया। तो ये चाल अगर आप बता रहे हैं मीटर पर सेकंड में, तो ये अदिश राशि है। दूसरी बात यह है कि अगर हम इसी को वेग में कन्वर्ट करते हैं तो वेग हम लोग हमेशा लिखते हैं फाइव मीटर पर सेकंड नॉर्थ। यहाँ डायरेक्शन भी बता रहे हैं और माप भी बता रहे हैं। ये डायरेक्शन बता रहा है कि नॉर्थ की ओर जा रहा है। जब नॉर्थ की ओर जा रहा है और मैग्नीट्यूड भी बता रहा है, डायरेक्शन भी बता रहा है, तब इस कंडीशन में वेग को कहेंगे सदिश राशि, यानी वेक्टर क्वांटिटीज। वैसे राशि जिसमें दिशा भी हो और दिशा भी हो और माप भी हो, वैसे राशि को हम सदिश राशि कहते हैं। तो सबसे पहला यहाँ समझने वाली बात है, सदिश राशि में सिर्फ और सिर्फ, जिसको सदिश राशि आप करें, देखो इस चैनल पे क्या हो रहा है, सिर्फ आप NCERT के सारे बुक्स का आपका हिंदी मीडियम के सारे बच्चों के लिए यहाँ पर पढ़ाई के साथ साथ NCERT का पूरा सोल्यूशन और पूरा चीज़ बताया जा रहा है, ताकि आप इस चैनल के माध्यम से आप अपनी पढ़ाई को कर सकते हैं। तो चलिए आप वेक्टर कहने का मतलब है सदिश राशि। वैसे सदिश राशि उसको कहते हैं जिसमें सिर्फ क्या होता है, दिशा भी हो जाएगा और उसमें माप भी आए। अगर माप आ रहा है तो हम उसको कहेंगे, और दिशा के साथ साथ तब हम उसको कहेंगे सदिश राशि। ठीक है, अब यह दूरी और विस्थापन जो अगला पॉइंट हमारा है उसको हम देखते हैं। विस्थापन के लिए हमें क्या करना है और दूरी के लिए पहले इसको समझिएगा। जैसे मान लीजिए दूरी हम मैं बता रहा हूँ कि जैसे मान लीजिए आपका घर ए यहाँ पर है, आपका दोस्त बी का घर, विनय का घर बी पॉइंट पर है, आपका चंदन का घर जो है वो ये चंदन है, ये विनय है और आप अमित हैं। तीनों का घर तीन डायरेक्शन में दिया हुआ है, तीन जगह पॉइंट पे, तीनों घर अलग अलग होगा ही। अगर आपको चंदन के पास पहुंचना है, किसके पास पहुंचना है, चंदन को, अमित को चंदन के पास पहुंचना है, तो एक रास्ता यह है कि अमित विनय के यहाँ जाएगा, अब विनय से चला आएगा कहाँ, चंदन के पास, तो चंदन के पास पहुंच चुका, एक रास्ता ये है। दूसरा एक रास्ता और है कि क्यों ना अमित डायरेक्ट ही चंदन के पास पहुंच जाए। तो यहाँ पर आप देखिए, समझिएगा, दूरी जो कहलाता है किसे कहते हैं, दूरी की डिफिनेशन को समझने से पहले आपको यहाँ पर एक चीज़ और समझना होगा। फिर से मैं इसको एक्सप्लेन कर दूं कि दूरी और विस्थापन में क्या अर्थ है और क्या फ़र्क है, इसको देखते हैं। ठीक है, जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया कि मान लीजिए पॉइंट ए पर अमित का घर है, पॉइंट बी पर बी अन्य का घर है और सी पर जो है वो आपका किसका है, चंदन का घर है। ए से सी जाने के लिए आपको क्या क्या रास्ता हो सकता है, आप या तो ए से बी जाओगे या बी से सी जाओगे, एक रास्ता तो ये मिलेगा आपको। दूसरा और कोई रास्ता मिल रहा है? हाँ मिल रहा है, क्योंकि अमित से चंदन यहाँ ऐसे भी जा सकते हैं।
तो देखो यहाँ पर जो चीज़ आप देखोगे तो कोई भी वस्तु अपनी प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति भी जो चलती है उसे हम दूरी कहते हैं। देखो प्रारंभिक अमित कहाँ से चल रहा है, इस पॉइंट से चल रहा है ना जी, और यहाँ से चलकर बी जा रहा है और लास्ट कहाँ पहुँच रहा है, सी। तो इसको हम लोग दूरी कहेंगे, यानी A B plus B C जो होगा, जो रिजल्ट मिला वो हम लोगों का दूरी यानी डिस्टेंस के रूप में मिला। अब यहाँ पर समझो कि इसमें डायरेक्शन हो रहा है, ये मान लो डायरेक्शन पहले आप जानते हो, दिशा जिसको हम कहते हैं वो नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट और वेस्ट होता है। अगर यहाँ से रिप्रेजेंट पॉइंट सेंटर से कहो तो ये जो अमित जो है पहले बी पॉइंट तक जो गया था वह जो था नॉर्थ ईस्ट में गया था, ठीक है, एक डायरेक्शन तो बता रहा है, लेकिन जैसे ही अगला पॉइंट में जाने लगे तो वहाँ पर क्या हो गया कि डायरेक्शन चेंज हो गया। फिर अगर हम देखें तो इसका डायरेक्शन जो है वो चेंज हो गया। जैसे ही डायरेक्शन चेंज हुआ, क्योंकि देखो इस डायरेक्शन में गया फिर उसके बाद डायरेक्शन चेंज हो गया। तो दूरी का जो डेफिनेशन कहता है कि जैसे मान लो ए से बी अब बी से सी, ये पॉइंट ऐसी था हमारा ए बी सी, तो प्रारंभिक स्थिति से लेकर अंतिम स्थिति के बीच जो रास्ता है, जो पथ पर आप चले हैं, उसी को हम लोग दूरी कहते हैं। लेकिन विस्थापन में क्या है, किसी वस्तु की प्रथम और अंतिम, यहाँ भी सुनिएगा, एक पॉइंट से सी तक जा रहा है, प्रारंभिक से अंतिम है, एक का यह होता है न्यूनतम दूरी, न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं, जिसको डिस्प्लेसमेंट कहते हैं, और इधर जो पॉइंट आ गया वो हो गया दूरी। That means A B plus B C जो है वो मेरा दूरी है। और अगर हम ए सी की बात करें तो ए सी मेरे लिए मिल गया विस्थापन, ये याद रखिएगा। तो इसमें तो एक डायरेक्शन है, सीधा सीधी एक लाइन शॉर्टेड डिस्टेंस में गया है, तो विस्थापन जो है वो आपका सदिश राशि है, याद रखिएगा, विस्थापन जो है वो आपका सदिश राशि है, यानी वेक्टर क्वांटिटीज है। और अगर हम दूरी की बात करते हैं तो दूरी जो है वो मेरा अदिश राशि, अदिश राशि है। ये दो बहुत बड़ा फर्क है। अब इसमें देखिए यहाँ पर बता भी रहा है, उदाहरण के लिए रामेश घंटा घर से पैंसठ किलोमीटर दक्षिण पश्चिम की दूर है, तो देखिए यहाँ रामेश को क्या बता रहा है, यूनिट भी बता रहा है पैंसठ किलोमीटर है, और डायरेक्शन भी तो बता रहा है दक्षिण पश्चिम में क्या है, तो इसलिए ये विस्थापन है। याद रखिएगा, दूरी कहने का मतलब है लॉन्ग डिस्टेंस और विस्थापन करने का मतलब है शॉर्ट डिस्टेंस, बस।
दूरी में दिशा नहीं होता है, जिसका कारण से इसको दूरी को अदिश राशि कहते हैं, और जिसमें दिशा हो जाता है उसे हम लोग सदिश राशि कहते हैं। यहाँ तक बात क्लियर हो गया। अब विस्थापन जो है वो या तो शून्य हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे हम इसको देखते हैं। यहाँ पर जैसे क्वेश्चन दिया हुआ है, मान लीजिए यह जो है एक सर्कल है, ये सर्कल दिया हुआ है और सर्कल में ये पॉइंट मेरा रेडियस दिया हुआ है। मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट जो है ए से चलकर बी तक पहुंचता है, तो जहां से चला और वहीं पहुंच गया तो कुल विस्थापन तो दूरी हो गया। देखिए क्या बोला था, विस्थापन क्या कहता है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। मान लीजिए ये पॉइंट ए है और यहाँ से पूरा सर्कल बनाते हुए फिर हम वहीं फाइनल पोजीशन पे पहुँच गए, इनिशियली फाइनल बराबर हो गया, तो कुल विस्थापन तो ज़ीरो हो गया, ठीक है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है। लेकिन दूरी की बात अगर आप करोगे तो सर्कल का, ये जो सर्कल आप जो देख रहे हो वो इसकी परिधि के बराबर होगा, यानी पेरीमीटर के बराबर होगा, क्योंकि यहाँ से तुम अगर इस पॉइंट से खोल के एक लंबा लाइन खींच दोगे, यही मेरा कुल दूरी होगा। और ये कुल दूरी का मतलब क्या है कि इसकी परिधि क्या होता है, सर्कल का परिधि बराबर क्या होता है, टू पाई are. तो यहाँ से आप निकाल सकते हो। तो मैंने यहाँ देखा कि विस्थापन ज़ीरो भी हो सकता है, ठीक है। अब आगे हम फर्क पढ़ेंगे कि दूरी और विस्थापन में क्या फ़र्क है। अगर आप सभी को नोट्स चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ मिल जाएगा। तो सबसे पहले दूरी और विस्थापन में क्या फ़र्क है ये हम जानेंगे, ठीक है। तो दूरी के लिए हम आप अच्छी तरह से जानते हैं कि दूरी के लिए मैं आपको बताया था कि प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति के बीच में जिस रास्ते पे कोई ऑब्जेक्ट चलता है प्रारंभिक से अंतिम तक, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, दूरी कहते हैं। और विस्थापन क्या होता है, न्यूनतम दूरी। क्या होता है, न्यूनतम दूरी, ठीक है, उसको हम लोग ये कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आपने पढ़ा कि दूरी को हम लोग जो है वो क्या कहते हैं, अदिश राशि है, और विस्थापन को हम लोग कहते हैं कि वह सदिश राशि है, ठीक है। और दूरी हमेशा जो है वो धनात्मक होगा, कभी भी जीरो या ऋणात्मक नहीं होगा, दूरी हमेशा पॉजिटिव होता है। लेकिन विस्थापन की बात अगर आप करोगे तो विस्थापन हमेशा नेगेटिव होता है। क्या होता है, नेगेटिव होता है, पॉजिटिव होता है और शून्य भी हो सकता है, ठीक है।
अब यहाँ से कुछ समझ में आया तो एक क्वेश्चन को देखते हैं। जैसे यहाँ पर कोई अर्ध गोलाकार रास्ता है, ठीक है, जिसकी त्रिज्या जो है वो 10 मीटर इधर दिया है और त्रिज्या तो दोनों बराबर ही होगा यहाँ। तो आपको बता रहा है कि विस्थापन बताइए और दूरी बताइए। तो सबसे पहले दूरी कौन होगा, यही होगा मेरा, है ना, ये दूरी होगा मेरा। अगर दूरी होगा तो पूरा सर्कल के लिए परिधि का क्या होता है, टू पाई आर. तो आधा है तो दो से भागा दे पड़ेगा, तो ये हो जाएगा पाई आर. कितना रिजल्ट मिला, पाई आर. पाई का वैल्यू अगर हमको दिया हुआ है तो रख दीजिए, तो यहाँ पर पाई का वैल्यू 3.14 रखिएगा और इंटू कीजिएगा 10 से, तो सॉल्व कीजिएगा तो 31.4 ही आएगा, ठीक है। ये जो पार्ट निकला वो आपका दूरी निकला है ना, वो दूरी निकला। अब यहाँ से विस्थापन की बात करें तो सबसे पहले सोचो कि प्रारंभिक दूरी और अंतिम दूरी का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, तो यहाँ से यहाँ कितना है 10 मीटर और यहाँ से यहाँ कितना है 10 मीटर। अगर विस्थापन की बात करोगे तो 10 प्लस 10 टोटल कितना हो गया, 20 मीटर इसका विस्थापन आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ आता है, एक सामान्य गति और असामान्य गति को ज़रा समझते हैं। यदि कोई वस्तु, थोड़ा सा समझ लीजिएगा, यदि कोई ऑब्जेक्ट या वस्तु जो है बराबर दूरी तय कर रहा है, बराबर समय में तय कर रहा है, तो वैसे गति को समान गति कहते हैं। जैसे मान लो आप मोटरसाइकिल लेके निकले हो और ये सब आपके ब्रिज है, ठीक है, और यहाँ से यहाँ की दूरी भी सेम, बी से ए सी की दूरी सेम, सी से डी की दूरी सेम, डी से ई की दूरी सेम, और समय भी सभी का अगर बराबर लग रहा है, तब उस जगह पर हम ये कहेंगे कि यह जो है आपका क्या नाम है, एक समान दूरी है। इसका ग्राफ अगर देखो, ग्राफ में हमेशा याद रखोगे कि नीचे वाला जो पार्ट होता है वो टाइम को रिप्रेजेंट करता है, ऊपर वाला डिस्टेंस को। अगर मान लो ऑरिजिन से शुरू किया, जीरो पर हुआ, एक मिनट में ये दूरी तय किया, दो मिनट में यहाँ दूरी किया, तीन मिनट में यहाँ किया, तो यहाँ जो दूरी आप देख रहे हो सब सेम हो जा रहा है, नहीं सेम है, तो ग्राफ खींच दिया गया है, तो इसको कहते हैं एक सामान्य दूरी। असामान्य दूरी में क्या होगा, कुछ नहीं होगा, किसी वस्तु द्वारा बराबर बजाय बराबर नहीं और बराबर समय में भी नहीं तय करेगी दूरी, तो उसको असामान्य गति कहते हैं।
ठीक है, अब यहाँ गति के आप पढ़ लिए तो अब चाल बराबर आपको हम बता चुके हैं, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। इस चाल जो है एक आदिश राशि है जिसका मापन मीटर पर सेकंड में किया जाता है, एसआई यूनिट। देखो अब एसआई यूनिट की बात चल पड़ी है तो यूनिट को कहते हैं इकाई। क्या कहते हैं? इकाई। और इकाई जो है बाबू वो जो होता है वो आपका बता दूं कि चार तरह के इकाई होते हैं। कितने तरह के होते हैं इकाई? चार तरह का। तो पहले उन चारों को हम समझते हैं। सबसे पहले अगर आप बात करोगे तो इकाई की बात कर रहे हैं तो पहला होता है सी जी एस सिस्टम, एक ठो हो गया। दूसरा होता है एफ पी एस सिस्टम, तीसरा होता है एम के एस सिस्टम और चौथा होता है एस आई यूनिट। ठीक है ना, ये चार। सी जी एस का मतलब होता है सेंटीमीटर, ग्राम और सेकेंड, सेंटीमीटर, ग्राम, सेकेंड। और एफ पी एस का होता है फूड, पाउंड और सेकंड सिस्टम। एम के एस का होता है मीटर, किलोग्राम और सेकेंड। एस आई का मतलब होता है इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट। तो अभी C G S, F P S, M K S नहीं चलता, अभी C G S, S I unit चलता है पूरे इंडिया में, क्योंकि सभी जगह मान बराबर है। ठीक है, अब यहाँ पर से आपको मैं बता दूं कि जो मुझे इस चैप्टर में बताना है अब, वह एक न्यूमेरिकल आ गया है, वो न्यूमेरिकल को भी हम इसी वीडियो में देख लेते हैं। सबसे पहले देखो न्यूमेरिकल में क्या है, कह क्या रहा है क्वेश्चन, इसको ज़रा सा पहले समझते हैं। कह रहा है कोई वस्तु की चाल मिनट मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड में है, किलोमीटर दर घंटे में बदलना है और 40 किलोमीटर में 5।